नकुल महता और दिश्वा परमार एक बार फिर से टीवी स्क्रीन पर साथ नचर आने वाले हैं वो भी बड़े अच्छे लगते हैं शो की नए सीजन में फैन्स में इस हिट चोड़ी को स्क्रीन पर देखने के लिए काफी बेताब हैं खुश हैं लेकिन नकुल क्यों है शो के नए सीजन को लेकर थोड़ा नर्वस जियां एक तरफ हाल ही में मुंबई के एक स्टूडियो में शूटिंग शुरू हो गई है और पहला प्रोमो भी शूट किया गया तो ही दूसरी तरफ नकुल ने खुलासा किया है कि वो शो को लेकर शुरूआत में चिंता में भी थे जी हाँ इटाइम से बाचित में क्या कुछ कहा है नकुल ने बताते हैं आपको दिरसल ई टाइम से बाचित में ना सिर्फ नकुल ने शो को लेकर पहली बाट चुपी तोड़ी है बलकि ये भी बताया कि आखिर वो नए सीजन से क्यों थोड़े घबरा रहे थे इस बारे में नकुल बताते हैं कि राम का केडार निभा कर उन्हें इस कदर लोगों का प्यार मिला कि वो सीजन 3 में राम के केडार को एक पर फिट से करने पर खोड़ा घबराहट महसूस कर रहे थे और प्रेशर भी नकुल कहते हैं जो मैं इस सभी संदेशों और प्यार को देखता हूँ तो मुझे घबराहट होती है हम दबाव महसूस करते हैं मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और दिशा और मेरे दोनों का एक्सपिरियंस एक जैसरा है पिछले तीन महीनों में हम जहां भी गए सच मुछ लोग हमें रोकते थे और कहते थे राम और प्रिया हमारे फेवरेट थे वो हमसे पूछते कि आपने शो क्यों छोड़ा अब आप उन्हें कैसे बताएंगे कि क्या हुआ लेकिन आप उस प्यार को वापिस लाने की कोशिश करें पिछले एक महीने से ये शो का नया सीजन आ रहा है मुझे लगा यार बता दूं किया लेकिन निश्चित रूप से आप तब तक रुके रहते हैं जब तक आप सुनिश्चित नहीं हो जाते मुझे याद है कि मैं दो दिन पहले एक महीला से मिला थे वो लगभग 65 से 70 साल की थी और मैंने उनसे कहा कि हम वापसी कर सकते हैं और वो काफी excited हो गई हाना कि अचानक मुझे लगा कि हमारी बहुत बड़े जिम्मेदारी हैं क्योंकि लोग किरदार और शो से बहुत चुड़े हुए हैं मुझे उमीद है कि हम लोगों का प्यार और डिस्पेक्ट एक पर फिर से पासकते हैं उमीद है कि ये जनता तक आगे बढ़ेगा वही नकुल ने ये भी बताया कि उनका reaction कैसा था जब उनने season 3 के लिए makers का call आया नकुल बताते हैं मेरा पहला reaction था और फिर मैंने कहा येस लेट्स एक्स्प्लोर दिस फिर मैंने सोचा कि ये कैसी होगा लेकिन फिर मैंने कहानी सुनी और फिर मुझे हैसास हुआ कि हम कुछ अच्छा करने जा रहे हैं अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए नकुल ने ये भी कहा कि शूटिंग शुरू करते ही वो अब कोई दबाव महसूस नहीं कर रहे और सेट पर टाइम को काफ इंजॉय कर रहे हैं वेल शो की शूटिंग शुरू हो चुकी है और अब जल्धी शो का पहला प्रोमो भी आप लोगों के सामने होगा